Hello student, welcome once again. बच्चों, इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 को सॉल्व करेंगे exercise 10.1 का। ये थोड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। पिछले वाले जितने भी क्वेश्चन आपने सॉल्व किए थे एकदम सिंपल था, बस आपको सिंपली पेरीमीटर निकाल लेना था। यहाँ पर देखो क्या बोला जा रहा कि एक रेक्टेंगुलर पीस ऑफ लैंड है, यानी कि एक रेक्टेंगल के शेप में से हमारे पास एक ज़मीन है जिसकी जो मेजरमेंट है वो 0.7 किलोमीटर बाई 0.5 किलोमीटर है। यानी मान लो उसकी जो लेंथ है वो 0.7 है और उसकी जो ब्रेथ है वो 0.5 है। अब each side is to be fenced with 4 rows of wire, यानी क्या बोल रहा है कि जो चारों साइड जो उसके होंगे ना रेक्टेंगुलर के शेप में, यानी कि चार साइड होंगे उसके, तो चारों साइड को अच्छे से हमको क्या करना है, फेंस करना है। फेंस मतलब होता है तरह से छेकना, घेरना, ठीक है, ताकि कोई भी एनिमल वगैरह उसमें मत घुस जाए या फिर कोई भी इंसान भी मत घुस जाए। जिसे हम लोग तार वगैरह लगाते हैं ना या फिर दीवार वगैरह उठा देते हैं, तो यहाँ पर उसको तार से, वायर से घेरना है, लेकिन एक बार बस तार नहीं लगाना है। चारों साइड हमको क्या करना है, चार चार बार लगाना है, ताकि एकदम अच्छे से नीचे से ऊपर तक तार लग जाए। जैसे एक बार अगर मैं, जैसे मान लो ये मेरे पास ज़मीन है, ठीक है, तो अगर मैं इसके साइड में बस एक बार ऐसे तार, इसे यहाँ पर एक खूंटा लगाऊंगा, यहाँ पर एक लकड़ी लगाऊंगा, इधर भी लकड़ी लगाऊंगा, इधर भी लकड़ी लगाऊंगा, फिर चारों साइड केवल एक ही बार मैं तार को अगर घेरूंगा तो वहाँ पर तो नीचे से कोई भी जानवर तुरंत घुस जाएगा। आप लोग कहीं बॉल जाएगा उस बाड़ी में, आप तुरंत घुस के निकाल लोगे। तो बचाने के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे अपने फसल को चारों साइड में चार चार बार तार लगाऊंगा। एक बार पहले घुमा लूँगा तार अच्छे से, फिर उसके नीचे भी अच्छे से घुमाऊंगा, फिर उसके ऊपर घुमाऊंगा, फिर और अच्छे से ऊपर में, तो नीचे से ऊपर चारों बार हमको क्या करना है, वहाँ पर उसको अच्छे से घेरना है। तो हमसे ये पूछा जा रहा है कि बताइए what is the length of wire needed, यानी कि वहाँ पर जो वायर लग रहा है, तो तार हम लोग लगा रहे हैं ना चारों साइड, वहाँ पर वो कितना लगेगा टोटल। तो यहाँ पर एकदम सिंपल है, देखो एकदम कि हमको क्या करना है, साइड साइड में लगाना है। इसका मतलब पहले हम लोग क्या करेंगे, पेरीमीटर निकालेंगे। पेरीमीटर निकालेंगे तो हमको ये पता चल जाएगा कि उसका एक बार अगर अपन तार लगाएंगे तो कितना लेंथ लगेगा, वही ना होगा। पेरीमीटर मतलब यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, फिर इधर और फिर इधर, ये जो चारों साइड होता है उसी को टोटल लेंथ को हम लोग पेरीमीटर बोलते हैं। तो जब हम लोग पेरीमीटर निकालेंगे तो हमको ये पता चल जाएगा कि एक बार तार को घुमाने में वहाँ पर कितना मीटर तार लगेगा या किलोमीटर में, ठीक है। तो जब हम लोग को एक बार का पता चल जाएगा तो हमको निकालना कितने बार का है, 4 बार का निकालना है, 4 बार हमको तार लगाना है। तो बस 1 का अगर पता चल गया तो 4 से मल्टीप्लाई कर दो, तो सिंपली आपको चारों के चारों यानी पता चल जाएंगे कि टोटल लेंथ वहाँ पर कितना लगने वाला है। आइए अब इसको हम लोग कॉपी में सॉल्व करते हैं ताकि आपको और अच्छे समझ में आ जाए। तो देखो सबसे पहले तो आप इस तरीके से लिख लो कि लेंथ हमको दिया हुआ है 0.7 किलोमीटर और ब्रेथ जो है वो 0.5 किलोमीटर दिया हुआ है। पेरीमीटर का हम फॉर्मूला जानते हैं, वैसे तो हम लोग साइड साइड को चार बार ऐड करके भी निकाल सकते हैं पेरीमीटर, लेकिन आपको यहाँ पर फॉर्मूला यूज़ करना है। तो formula 2 multiply length plus breadth है, जैसा कि हमने हर क्वेश्चन में देखा इसे। अब यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा 2 मल्टीप्लाई लेंथ हमारा हो जाएगा 0.7 प्लस में ब्रेथ 0.5, ठीक है। और ये यूनिट जो हमारे किलोमीटर में है तो साइड में आपको किलोमीटर लिख लेना है। अब यहाँ से हमारा 2 मल्टीप्लाई, जब हम लोग इसको ऐड करेंगे तो देखो 5 और 7 हमारा 12 हो जाएगा, तो 12 का 2 लिखेंगे, कैरी हो जाएगा 1, तो 1 0 और 0 ऐड करेंगे तो 1 ही आएगा हमारा। और इधर भी हमारे पास 1 डिजिट के बाद डेसिमल और इधर भी है, तो सिंपली आपको यहाँ पर 1 डिजिट के बाद डेसिमल लगा देना है, यानी 0.7 और 0.5 को ऐड करोगे तो 1.2 आ जाएगा। और ये हमारा किलोमीटर में निकला है। अब इसका आपस में मल्टीप्लाई कर दो तो 12 टू जा कितना होता है, 24 होता है ना, तो बस यहाँ पर आप 24 लिखो और राइट साइड से वन डिजिट के बाद डेसिमल है तो बस यहाँ पर भी वन डिजिट के बाद डेसिमल लगा दो। तो इसका जो पेरीमीटर निकल गया वो 2.4 किलोमीटर निकल गया। यानी कि अगर मैं इस वाले जो हमारा ज़मीन है उसमें जब मैं एक बार ऐसे तार लगाऊंगा, ऐसे इस तरीके से एक बार जब मैं तार लगाऊंगा चारों साइड ना, तो मुझे 2.4 किलोमीटर तार लगेगा। लेकिन हमको एक बार तो लगाना नहीं है, वहाँ पर हमको चार बार लगाना है, फोर रो करना है उसके। तो यहाँ पर आप लिखोगे टोटल लेंथ ऑफ वायर, ठीक है, टोटल लेंथ को मैं एल कर देता हूँ ऑफ वायर, क्योंकि वहाँ पर वायर लगाया जा रहा है। तो इसके लिए हम लोग सिंपली इसका चार बार मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 2.4 मल्टीप्लाई 4 कर दो, और ये हमारा किलोमीटर में आएगा आंसर, क्योंकि ये भी हमारा किलोमीटर में था। तो फोर फोर जा सिक्सटीन का सिक्स हो गया, कैरी हो गया वन, फोर टू जा एट और वन नाइन, और यहाँ पर वही डेसिमल है वन डिजिट के बाद, तो यहाँ डेसिमल लगा दो, यानी कि टोटल वहाँ पर 9.6 किलोमीटर वायर लगेगा। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन था, मैंने आपको डिटेल में समझा दिया। मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ पर जो आगे के क्वेश्चन है ना उनको भी हम लोग इसी तरीके से सिंपल मेथड में समझेंगे। Thank you for watching.